आपको भी अगर bhandare wali khichdi या इस्कॉन टेंपल वाली खिचड़ी बहुत ही पसंद आती है तो ये रेसिपी आपके लिए है। बनाना बहुत ही आसान है और खाने में सुपर टेस्टी satvikkhichdi बनकर रेडी होती है। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। सबसे पहले चावल का चुनाव हमें किस तरह से करना है। चावल हमें कोई भी छोटे वाले चावल लेना है। आप चाहो तो बासमती का टुकड़ा जो चावल रहता है ना वो भी ले सकते हैं। तो इस समय हमने बासमती का टुकड़ा चावल लिया है। साथ ही हमें लेना है मूंग की दाल। तो मूंग की दाल मैं इस समय बिना छिलके के ले रही हूँ, आप चाहो तो छिलके वाली ले सकते हैं। तो एक कप से हमने थोड़ी कम मूंग की दाल ली है, आप चाहो तो बराबरी से भी ले सकते हैं। तो एक कप चावल और एक कप से थोड़ी कम मूंग की दाल हमने धोकर एक घंटे के लिए भिगो लेना है। खिचड़ी बनाने के बाद थोड़ी क्वांटिटी में बढ़ जाती है, इसलिए हमें थोड़ा बड़ा बर्तन लेना है और हेवी तले का बर्तन लेना है। तो देखिए जब तेल गर्म हो जाए तब हमें साबुत मसाले ऐड करना है। तो इस खिचड़ी में हमने तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च ऐड की है, साथ ही जीरा ऐड किया है और बड़ी इलायची, छोटी इलायची का हमें यूज़ नहीं करना है। उसी के साथ करी पत्ता हमने ऐड किया है और साथ ही दो लाल मिर्चों को हमने ऐड किया है। तो इस समय हमें इसे अच्छे से भून लेना है। जो साबुत मसाले हमने ऐड किए हैं ये अपना फ्लेवर छोड़ दे और तेल में अच्छे से फूल जाए तब तक इसे भून लीजिएगा। और उसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है हींग को। तो एक चौथाई चम्मच हमें हींग ऐड करना है। और क्योंकि ये खिचड़ी हम भगवान के भोग के लिए बना रहे हैं इसीलिए हमने लहसुन और प्याज का यूज़ नहीं किया है। तो उसके सिवाय भी ये खिचड़ी बहुत ही अच्छी बनती है। तो इस समय मैंने दो हरी मिर्च और अदरक को मिक्सी में चलाकर इसमें ऐड किया है। तो देखिए इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आप इसी तरह से ये खिचड़ी को बनाइएगा। तो देखिए इसे हमने चला लिया है और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है एक बड़ा कटा हुआ आलू और उसी के साथ सब्जियां हमने ऐड की है। तो मटर, गोभी ऐड की है और साथ ही गाजर ऐड किया है और बीन्स ऐड किया है। अगर आप चाहो तो इसमें पम्पकिन या बैंगन को भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए सभी सब्जियों को हमें तेल में अच्छे से भून लेना है। भून लेते हैं तो फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो उसी के साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं स्वादानुसार नमक। तो नमक डालने से क्या होता है, सब्जी अपना पानी छोड़ देती है और बढ़िया से भून कर ये रेडी हो जाती है। तो इस समय हमें चावल डालने की जल्दबाजी नहीं करना है। सब्जियों को बस एक से दो मिनट के लिए बढ़िया से कुक कर लेना है, चला लेना है। और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है चावलों को। तो चावलों को ऐड करने से पहले हमने ऐड किया है हल्दी को। तो एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच हम ऐड कर रहे हैं धनिया पाउडर और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है कटा हुआ हरा धनिया। तो मसाले को हम अच्छे से चला लेते हैं तो भंडारे की खिचड़ी बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई जाती है, पर बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग रहता है, इसीलिए सभी चीज़ों का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो तेल में इस तरह से हमने कटा हुआ हरा धनिया ऐड किया है और साथ ही हमें इस तरह से कसूरी मेथी हाथों से क्रश कर कर इसमें ऐड करना है। तो इस तरह से जब इसकी तेल में भुनाई होती है तो फ्लेवर बहुत ही अच्छे छोड़ते हैं और चावलों में भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो देखिए इस तरह से हमने इसे चला लिया है और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है चावलों को। तो चावलों का पूरा पानी निकाल कर हमें इसमें ऐड करना है। और इस समय हमने गैस की फ्लेम मीडियम की है। मीडियम फ्लेम पर हमें चावलों को मसाले के साथ, सब्जियों के साथ बढ़िया से चलाना है। चावलों में सभी का फ्लेवर अच्छे से उतरे और उसी के साथ हमें ऐड करना है टमाटर। तो टमाटर को हमें इसी समय ऐड करना है। टमाटर को पहले मत ऐड कीजिएगा। इससे क्या होता है, जो टमाटर का खट्टापन रहता है, टमाटर की फ्रेशनेस रहती है, वो खिचड़ी में से बढ़िया से उतर कर आती है। और साथ ही हमें ऐड करना है पानी को। तो गर्मा गर्म पानी का हमें यूज़ करना है। इस समय आप ठंडे पानी का यूज़ मत कीजिएगा। अगर ठंडा पानी यूज़ करते हैं तो खिचड़ी बढ़िया से मिलकर नहीं आती है, खिचड़ी पकने में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है। तो एक कप चावल एक कप दाल के लिए हमने आठ कप इतना पानी लिए है। तो जितना भी हमने दाल चावल लिया है उसके चार गुना हमें पानी लेना है। ये परफेक्ट रेशियो है खिचड़ी बनाने का। साथ ही हमें ऐड करना है एक चम्मच इतना गरम मसाला। तो भोग के लिए खाने में अगर आप गरम मसाला का यूज़ नहीं करते हैं तो आप इस समय इसे स्किप कर सकते हैं। तो देखिए गरम मसाला हम इस समय ऐड करते हैं तो चावलों में गरम मसाले का फ्लेवर बढ़िया से निकल कर आता है। तो अब हमें खिचड़ी को कुक कैसे करना है, तो देखिए इस समय हमें गैस की फ्लेम रखना है फुल। फुल फ्लेम पर जब खिचड़ी में अच्छा सा बॉईल उठे ना, उस समय हमें इसे एक बार चला लेना है। तो फुल फ्लेम पर हमने पाँच मिनट रखा था, तो इस समय इसमें बढ़िया से बॉईल उठ चुका है। तो खिचड़ी को हम एक बार चला लेते हैं और खिचड़ी को इस तरह से चलाने के बाद हमें इस पर लीड रखना है और लीड रखकर गैस की फ्लेम करना है पूरी तरह से मीडियम, या आप लो कर सकते हैं। और इसे छः से सात मिनट के लिए ढककर हमें कुक करना है, जिससे खिचड़ी बढ़िया से गल कर आती है, बढ़िया से कुक हो जाती है। तो सात से आठ मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं खिचड़ी किस तरह से हुई है। तो तो जब भी आप खिचड़ी चेक करें तब ये अच्छे से हो जाना चाहिए, दाल इसमें मिलकर आना चाहिए, इस तरह से खिचड़ी कुक होना चाहिए। तो देखिए आप देख सकते हैं हमने जितना पानी इसमें ऐड किया है ये परफेक्ट है खिचड़ी के कंसिस्टेंसी के लिए। और अगर आपको इस समय खिचड़ी थोड़ी सी सूखी लग रही है तो आप इसमें गर्म पानी कर कर ऐड कर सकते हैं। तो गर्मा गर्म खिचड़ी में अगर हम इस तरह से चम्मच चलाते हैं तो खिचड़ी में दाल और चावल अच्छे से मिल कर आते हैं, खिचड़ी का टेक्सचर परफेक्ट हो जाता है। तो इस तरह से हमें खिचड़ी को कर लेना है। भंडारे में जब खिचड़ी इस तरह से बनाई जाती है तब सब्जियों के साथ चावलों को गलने के लिए छोड़ दिया जाता है और जब इस तरह से ये हो जाती है, परफेक्ट कंसिस्टेंसी जब आ जाती है, तब इस पे दिया जाता है तड़का। तो तड़का दिया जाता है घी से, जिससे फ्लेवर अच्छा आए। तो घी को हमने गरम कर लिया है, साथ ही हमने लाल मिर्च पाउडर इसमें ऐड किया है और उसी के साथ हमने ऐड किया है हींग को। तो इस समय हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया है जिससे कलर अच्छा आए। तो इस तरह से तड़का डालने के बाद हमें तुरंत ही खिचड़ी को ढक कर रखना है। तो बस इसे ढक कर हमें पाँच मिनट के लिए छोड़ना है, जिससे खिचड़ी में अंदर तक फ्लेवर उतर कर आए और खिचड़ी में एक चटपटा सा टेस्ट आए और फ्लेवरफुल लगे, इसीलिए इसमें ऐड किया है, जाता है नींबू। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और साथ ही हम कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड कर रहे हैं और आधा नींबू का रस ऐड कर रहे हैं, जिससे खिचड़ी में चटपटा सा टेस्ट आए। तो इस्कॉन टेम्पल की खिचड़ी इसी तरह से बनाई जाती है। तो देखिए खिचड़ी को हमें इस तरह से चला लेना है और मिक्स करते हुए खिचड़ी को हमें पूरी तरह से मिक्स करना नहीं है, ऊपर इस पर थोड़ा सा तड़का दिखाई देना चाहिए। तो इस तरह से खिचड़ी बनकर रेडी है। तो भंडारे वाली satvikkhichdi आप भी इस तरह से बनाकर देखिएगा, सभी को बहुत पसंद आएंगी। और ये खिचड़ी मैंने बनाई है भगवान के भोग के लिए, तो हम भगवान को भोग लगा लेते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से हम मिलेंगे और एक नई रेसिपी के साथ। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।